नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस और आप देख रहे हैं नई कृषि दर्पण यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों मैं आ चुका हूं वैशाली जिला में सहदई गांव में और यहां पे भैंसों का फार्म है। बहुत सारे लोगों का डिमांड भी था कि हम भैंस के फार्म का वीडियो बनाएं, तो बिल्कुल आज मैं पहुंच चुका हूं। यहाँ आपके पीछे दिखा दूँ, भैंस, बहुत सारी भैंसें यहाँ पे है और भैंस में काफ़ी कम खर्च आता है, यहाँ के ऑनर ने बताया है इस चीज़ को। तो आप वीडियो को अंत तक देखें, बहुत काफ़ी रोचक जानकारी होने, खास जानकारी होने वाली है। भैंसों की क्या खासियत होती है, खुद का बुल रखा हुआ है, बुल रखने का एक अलग फ़ायदा होता है, ये सब चीज़ भी हम इस वीडियो में जानेंगे। और इनका मेन मकसद जो है, मेन मोटो जो है भैंसों का करने का, ये भैंसों यानी कि पड़िया को तैयार करके और इसको सेल कर देते हैं। तो से ये सबसे बड़ा इनका बेनिफिट है, क्योंकि भैंस का दूध अक्सर हमारे जो बिहार में है वो आठ से दस लीटर ही होती है, उससे भी कम ही होता है। तो <coughs> तो ये चीज़ ये सेल करते हैं इन लोगों को और सेल करके ही मुनाफा कमाते हैं। कैसे मुनाफा कमाते हैं ये चीज़ हम इस वीडियो में जानेंगे। उसके पहले मैं कहूँगा कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन का बटन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो बनाऊँ तो आपको अपडेट जो मिलता रहे। और ये फार्म जो है खुला में है, मतलब कोई शेड कोई ये नहीं है। सबसे बड़ा खासियत है खुला में मतलब है, तो आपको शेड का कोई खर्च नहीं है और इनको रात में कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती है, क्योंकि इनमें रोग रोग प्रतिरोधक क्षमता काफ़ी ज़्यादा होता है। तो आइए हम ऑनर से मिलते हैं और पूरी की पूरी जानकारी लेते हैं। नमस्कार सर, स्वागत है हमारा इस यूट्यूब चैनल पर। सबसे पहले आप अपना, हमारे दर्शकों को आप अपना परिचय दे दीजिएगा और ये आपने कहाँ पे फार्म कर रखा है ये भी बता दीजिएगा आप।
जी नमस्कार। जी जी मेरा नाम हुआ राजू यादव और मेरा घर हुआ सहदई बुजुर्ग, वैशाली ज़िला के अंतर्गत पड़ता है और यही है।
जी हम्म। तो बहुत सारे लोग गाय का फार्म करते हैं और अभी आप हम आपके पास भैंस का फार्म देख रहे हैं, तो इसके पीछे कारण आप बताइए कि आपने भैंस का फार्म क्यों किया है।
इसलिए किया है क्योंकि भैंस जो होती है से बरियार जानवर होती है और इसका जो है से मतलब कहने का अर्थ ये है कि भैंस जो भी होती है मतलब हम लोगों के पास जो है से चरने की व्यवस्था है, रखने की व्यवस्था है, तो भैंस में खर्च कम आती है और भैंस ज़्यादा दाम पे बिकती भी है। यही सब है और क्या।
तो आपने इनकी शुरुआत इस चीज़ की कब से किया था, कब से इस चीज़ को कर रहे हैं ये बताइए।
हमारे पिताजी दो हज़ार से स्टार्ट किए थे, जो दो चार भैंस रखते थे, हम लोग छोटे थे और धीरे धीरे जैसे जैसे हम लोगों ने अपना ज्ञान पकड़ा तो दो हज़ार छह के बाद से हम लोगों ने धीरे धीरे बढ़ाना स्टार्ट कर दिया। क्योंकि पहले तो भैंस की दाम दो हज़ार से पहले भैंस की दाम थी छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार में अच्छी भैंस मिलती थी। लेकिन आज के डेट में भैंस जो भी भी है मतलब दस से दस भैंस भी, भी जो भी होती है वो चालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख अस्सी हज़ार तक की जाती है। लेकिन अभी भैंस एकदम सिंपल भैंस का दाम है चालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार। अभी
तो इन लोगों के साथ में परेशानी क्या होता है ये आप बताइएगा।
इन लोगों के साथ परेशानी यह है कि कहने का मतलब है कि जिस तरह के जो मेंटेनेंस रखेंगे उसके हिसाब से, जैसा मेंटेनेंस रहेगा उस हिसाब से आदमी को पैसा मिलता है भैंस का।
और हम लोगों के पास जो है से अपने परिया तैयार करते हैं और परिया तैयार करके जे ही जो होता है जो भैंस बना के तो साल में उसको बेचते हैं। साल में दस भैंस बेच लिए तो पाँच लाख के आसपास अपना आता है, चरता है, खाता है, पीता है, बस यही सब होता है।
तो मतलब दूध न बेच करके आप पड़िया तैयार करके बेचते हैं?
हाँ, दूध भी प्लस वो भी दूध भी बेचते हैं।
दूध भी आप बेचते हैं, लेकिन दूध में मुनाफा कम होता होगा, इस कारण से आप पड़िया तैयार करके बेचते हैं।
हाँ, दूध हाँ, मुनाफा कम है फिर भी परिया तैयार करते हैं और दूध भी सप्लाई होता है और भैंस जो है से बस आगे की तैयार करके बेचा जाता है।
हम्म। अच्छा अच्छा, तो यहाँ पे हम देख पा रही है क्या पड़िया है, प्रेग्नेंट है क्या, गाभिन है?
हाँ, ये प्रेग्नेंट है, छः महीना की प्रेग्नेंट है।
अच्छा, छः महीने का गाभिन है ये।
हाँ,
अच्छा, इनको गाभिन होने में कितना दिन लगता है, कितना दिन पड़िया तैयार करने में आपको लग जाता है शुरुआत में देखिएगा तो?
ये लगभग हम लोगों को सिंपल सिंपल चलते हैं तो हम लोगों को तीन साल में रेडी होता है।
तीन साल में रेडी हो जाता है बच्चा उच्चा दे करके एकदम।
हाँ, चौथा साल बच्चा देता है। नहीं नहीं, चौथा साल में बच्चा देता है, क्योंकि हम लोग उतना अथी नहीं कर पाते हैं, क्योंकि ये लोग चरने वाली भैंस है, चर के रहती है, ज़्यादा खाती पीती नहीं, हम लोगों को ज़्यादा इसमें मेहनत है नहीं।
अच्छा, चौथा। हम्म हम्म
और दूसरी नंबर बात है कि जो अच्छा खिलाएगा उसका दो साल के अंदर में ही सब कुछ हो जाएगा और हम लोग उतना मेहनत नहीं कर पाते हैं, फिर भी जो भी है सामने है आपके।
हम्म हम्म। तो कितना कितना में बेच देते हैं लगभग लगभग एक आइडिया आपको कुछ ऐसा होगा तब?
ये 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 जैसे ही बच्चा देगी तो इसका कीमत पचास हज़ार, मैक्सिमम फोर्टी फाइव थाउजेंड में बिक जाए।
हाँ हाँ। अच्छा, बच्चा देगी तो पचास। दूध कितना इसका होगा?
दूध बस सात सेर आठ सेर।
किस नस्ल में आप रखते हैं? नस्ल तो कुछ बना के रखे होंगे कि?
नस नस्ल तो अभी देख लीजिए, मुर्रा मुर्रा तो है नहीं, ये तो हरियाणा है नहीं, लेकिन फ़िलहाल देसी में ही क्रॉस उरॉस समझ लीजिए जो भी।
जी जी जी, मतलब देसी में ही है अपना अपने। अच्छा अच्छा, ये क्रॉस ये, अच्छा ये क्या भैंसा है क्या है, तैयार हो चुका है ये?
हाँ हाँ, ये हाँ ये दो दांत का बुल है और ये ये जो है सो अच्छा मतलब क्या बोलता है उसको, सुरसर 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 हम लोग इधर देहाती में बोलते हैं, सुरसर नस्ल का ये बुल है, दो दांत का है, ये अभी मतलब अथी करती है।
अच्छा अच्छा। हम्म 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 हम्म। अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। तो मतलब दिन में चरने के लिए दे देते हैं, तो आप अ, सुबह शाम तो कुछ खाने होने के लिए देते होंगे क्या?
हाँ, सुबह हाँ, खाने के लिए देते हैं।
क्या खाने खिलाने देते हैं?
अभी भूसा और पोला का कुट्टी और चोकर और क्या मिलेगा।
अच्छा, कितना कितना देते हैं वो चीज़, भूसा वूसा जो आप देते हैं ये सब चीज़ें?
हाँ, भूसा जो है सो बस एक माल को पाँच के जी से ज़्यादा नहीं मिलता है, पाँच के जी और दो किलो चोकर, बस यही।
हाँ हाँ। तो सबसे आसान तरीका है कि मतलब कि आप पड़िया तैयार करके बेच देते हैं, ये आपका सबसे बड़का मुनाफा है ना?
हाँ हाँ हाँ, बस यही है और कुछ
अच्छा, ये पड़िया जो है ये क्या प्रेग्नेंट है, कितना दिन की है, कैसे है इसको?
बस ये तीन ही महीना का प्रेग्नेंट है, अभी पता नहीं है पूरा कन्फर्म, लेकिन ये भी तीन महीना का प्रेग्नेंट है, लेकिन ये कन्फर्म है ये वाली।
अच्छा,
और प्रेग्नेंट है, हाँ,
तो प्रेग्नेंट आप कैसे कराते हैं, सांड बुल से कराते हैं कि ये का सीमन उमन दे के?
अपना बुल से ही प्रेग्नेंट कराते हैं
अच्छा, प्रेग्नेंट होने में दिक्कत होता है कि नहीं होता है?
न, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अपना बुल अपने साथ रहता है और वही चेकअप करता है कि कब कौन हीट में आया और उसके साथ जो है सो अपना
हम्म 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 हम्म। कितने दिन में हीट में आ जाती है ये लोग?
हीट में जैसे कि अपना मतलब उसके जेनेटिक प्रॉब्लम का बात है, क्या है कि जो मतलब कौन सा माल को कितना ग्रोथ बढ़ा, क्या हुआ नहीं हुआ, वो आधार के हिसाब से कोई जल्दी खा जाता है, कोई बहुत बाद खाता है, लेकिन अपना बुल है, हम लोग कभी काउंट नहीं करते हैं कि कितना महीना का कौन है क्या है ना है, चरते रहता है, खाते
अच्छा, जनरली कितना दिन पर आता है ये तो आपको कुछ
जनरली बस वही मतलब तीन साल के अंदर में जो है सो पाल खा जाना है।
जैसे बच्चा आज दे देते दोबारा फिर हीट में कब आएगी?
बस किसी किसी के पास क्या होता है कि कोई साल भर बाद खाती है, कोई कोई एक आध भैंस, बाकी सब जो है सो दो महीना, तीन महीना, पंद्रह दिन, बीस दिन, बीसों दिन में हो जाता है।
हाँ हाँ। तो देना कब चाहिए सीमन, देना कब चाहिए?
सेवन तो देना चाहिए, मतलब अगर बच्चा देती है और बीस दिन बाद बाईस दिन बाद हीट आती है तो उसको सेवन नहीं दिलवाना चाहिए मेरे एक्सपीरियंस से, क्योंकि उसको कम से कम दो तीन महीना का रेस्ट देना चाहिए, क्योंकि तुरंत डिलीवरी करती है, उसका शरीर जो है से विकसित रहता नहीं है, आदमी उसको जो है से मीटिंग करा देगा तो दिक्कत।
हम्म हम्म। अच्छा, ये पड़िया क्या प्रेग्नेंट हो गई है? कौन कितने?
हाँ, ये प्रेगनेंट ये चार महीना का कन्फर्म है, देखिए ना ये कंफर्म है चार महीना का।
अच्छा। हम्म
इसके अरवार छिमी में जो भी चीज़ है घौंचा मार चुका है, प्रेग्नेंट होने का आथी मतलब पूरा लक्षण जो है सो हंड्रेड परसेंट प्रेग्नेंट है।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा, प्रेग्नेंट हो चुकी है ये।
हाँ, ये जब बच्चा देगी तो ये साठ से सत्तर हज़ार का काम करेगी। अभी थोड़ा जो है सो इसका दस लीटर से दूध कम नहीं, इसका माँ को बारह तेरह सेर दूध था।
दूध कितना इसका होगा? दस लीटर। अच्छा, बारह तेरह दूध था।
हाँ, इसको दस लीटर से कम नहीं, क्योंकि इसका हाइट फाइट भी देख लीजिए, वेट वेट भी सही है।
हाँ हाँ, देख रहे हैं, काफ़ी अच्छा है इसका।
हाँ हाँ हाँ, इसका जो है सो ये आठ महीना का गाभिन है और ये फर्स्ट मतलब कि क्या बोलती है कि अदंत में ही पाल खा के बच्चा दी थी पारी, इसका पारी उसमें है।
और ये दे, ये क्या है, इसका स्थिति क्या है? हम्म हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। जी जी।
और ये जो है सो उस समय आठ लीटर दूध दिया था, अब इस बार कितना देती है पता नहीं, लेकिन ये भी आठ लीटर प्लस ही रहेगी इस बार। ये आठ महीना के प्रेग्नेंट है।
प्रेग्नेंट हो गई है।
हाँ हाँ, ये आठ महीना के प्रेग्नेंट है और ये दो महीना बाद डिलीवरी देगी।
हाँ, दो महीने के बाद देगी।
हाँ,
इसका पहले कितना दूध बताएं आप इसका?
आठ लीटर।
आठ लीटर इसका दूध था।
हाँ,
अच्छा, आगे और देखेंगे ये सब जो कितना क्या है, इसका स्थिति क्या है? ये भी पड़िया है कि बच्चे भैंस है?
ये भी हाँ नहीं, ये फर्स्ट बियान बिया चुकी है पारी, इसका भी पारी उधर में है।
अच्छा।
और ये सेकेंड टाइम है इस बार। इसका पतरा चमड़ी का है, ये मोटा वोटा होती नहीं है, यह कद काठी में रहती है, सात से आठ सेर दूध ही करती है।
हम्म हम्म।
ये भी प्रेग्नेंट है चार पाँच महीना की।
अच्छा, पड़िया तैयार करने में मतलब कितना खर्चा आ जाता है आपको?
देखिए हमको हमको क्या है कि पड़िया तैयार करने में एक रुपया खर्चा नहीं है, क्योंकि कभी उसको हम खिलाते नहीं हैं, अपना भैंस के साथ वो चरते रहती है।
एक अनुमान तो आप होगा ना कुछ?
ठंडा के मौसम आता है तो दो से तीन महीना उसको खिलाते हैं, मतलब कुट्टी भूसा हो हल्का फुल्का, उसके बाद लगातार जो है सो होते रहता है।
हम्म हम्म। अच्छा
ये भैंस जो है सो दो महीना का गाभिन है और हाँ, इसको अभी नौ लीटर दूध है, इसका बच्चा पारी है।
अच्छा, दो महीने गाभिन है।
और इसको हमको साठ हज़ार कीमत मिल रहा था, लेकिन हम लोग बेचे नहीं, अस्सी अस्सी बोल के नहीं बेचे।
अच्छा, इसका। हम्म हम्म हम्म।
हाँ, इसको जो है सो बारह तेरह सेर के औकात है, दूध करती है बारह तेरह सेर।
कौन सा बयान में है ये?
ये अभी तीसरा है।
तीसरा में है।
हाँ, और इसी का बच्चा ये पारी है, ये पड़ी है।
अच्छा अच्छा। और ये बुल है?
हाँ, ये मेरा सबसे हाँ ये मेरा सबसे बड़ा बुल है, जो कि ये अभी छः दांत का है और इसी से सबका मीटिंग कराते हैं, यही करता है।
यही इसी, इसी सबसे आप कराते हैं ना? हम्म हम्म। अच्छा, इसमें रोग के लिए- रोग क्या कैसा कैसा किस तरह का रोग होता है, बहुत परेशानी?
देखिए, ज़्यादा तो रोग होता नहीं है, रोग जो है सो वही है जो एक खुरहा रोग जो बोलता है, वही रोग ज़्यादातर वैशाली ज़िला के अंदर में बिहार में ज़्यादा मवेशी को परेशान करता है।
हाँ हाँ।
लेकिन फ़िलहाल जिसके जिसके पास जानकारी है वो व्यक्ति को वो परेशानी से दूर रखता है। जैसे साफ़ सफाई हो गया। और दूसरी नंबर बात क्या है कि जानकारी ही हर बीमारी से इलाज है। और दूसरी नंबर बात यह है कि कहने का अर्थ है कि हम लोग कभी भी अगर देखते हैं कि आस पड़ोस के गांव में अगर कुछ हो गया बीमारी खुरहा, तो हम लोग पहले से ही इसको ट्रीटमेंट कर देते हैं। हेमियोपैथी दवाई हम लोग ज़्यादा यूज करते हैं। तो हेमियोपैथी दवाई का अर्थ यह है कि अगर किसी दूसरे गांव में अगर अगर खुरहा रोग हो गया तो वो फैलती है, वायरस के द्वारा फैल जाती है, इस माल से उस माल में, उस माल से उस माल में, जानवर में फैलती रहती है। तो हम हम लोग क्या करते हैं कि पहले से ही इसको क्या करते हैं कि दवाई पिला देते हैं न होने का। हेमोपैथी में दवाई उपलब्ध है न होने वाला। वो दवाई देने के बाद अगर दूसरा माल अगर आता भी है खुरहा वाला तो वो इसको में वायरस काम नहीं करेगा। तो उस तरह से हम लोग अपने माल को बचा के रखते हैं। इससे पहले हम लोगों को बहुत क्षति हुआ, जानकारी नहीं था तो, लेकिन जैसे जैसे जानकारी हुआ तो अपने अपने माल का जो भी भैंस का गाय का हम लोग अथी कर रहे हैं।
अच्छा, तो इसका क्या स्थिति है ये?
इसका ये दूसरे बियान में है। फर्स्ट बियान में इसको सात आठ सेर दूध हुआ था, लेकिन इस बार दस प्लस करेगी।
हम्म हम्म।
ये भी प्रेग्नेंट है, ये भी छः महीना का प्रेग्नेंट है।
कितने दिन का प्रेग्नेंट है? अच्छा अच्छा। तो और मतलब क्या बताना चाहेंगे पड़िए भैंसों की खासियत? आखिर भैंस का फार्म बहुत दिन से आप कर रहे हैं तो इसकी
भैंस में भैंस में क्या है कि बचत ज़्यादा है और गाय में खर्च ज़्यादा है।
मतलब दूध बेच करके तो कम बचत होगा ना, ये तो एक चीज़ तो है।
एक्चुअली है क्या कि भैंस जो होती है वो भैंस अगर आठ लीटर की भी है तो कम से कम वो पचास हज़ार की है, और गाय अगर बीस लीटर दूध का है तो ये पचास हज़ार का नहीं है।
हाँ हाँ
अंतर है। गाय की रेट मतलब <coughs> गाय का फैट एस एन एफ सब कुछ तो थोड़ा कम रहता है, लेकिन भैंस का फैट एस एन एफ सब कुछ तो हाई रहता है, और भैंस का दूध का डिमांड ज़्यादा होता है।
जी।
<coughs> तो यही सब है, और क्या रहेगा।
चलिए, इतनी सारी जानकारी दी इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।